नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे डाबर Ashokarishta. ये फीमेल्स में काफ़ी ज़्यादा पसंद की जाने वाली सिरप है। आइए बात करते हैं इसके बारे में। डाबर Ashokarishta क्या है? ये एक आयुर्वेदिक दवा है जो महिलाओं के मासिक धर्म के दौरान अधिक रक्त स्राव और इसी रोग संबंधी समस्याओं को दूर करने के लिए ली जाती है। डाबर Ashokarishta मासिक धर्म के दौरान अत्यधिक रक्त स्राव यानी कि जब बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है उसको नियंत्रण करने के लिए ली जाती है। नियंत्रण करने के साथ साथ शरीर के अंदर तरल स्तर और शरीर की तापमान को बनाए रखने के लिए भी यह कार्य करती है। यह अन्य प्रकार की बीमारी जैसे गैस, अपच संबंधी बीमारी, शरीर में होने वाली जो विषा विष इकट्ठा हो जाता है, विषैले पदार्थ इकट्ठा हो जाते हैं, उनको निकालने के लिए, लीवर की बीमारियों के लिए अधिकतर लिया जाता है। बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट की। इसके अंदर है आंवला जो कि आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाता है, अशोक जो चोट और सूजन को ठीक करने में और आपको पेन जो होता है उसको रिलीफ पाने में मदद करता है, हरड़ जो कि आपके शरीर में मौजूद ऑक्सीजन को मुक्तिकणों से निजात पाने में हेल्प करता है, मुस्ता जो नस की बीमारियों से संबंधित नस को सही करने में और पाचन तंत्र को सही करने में काम आता है। इसके लाभ की अगर बात करें तो इसके जो मेनली लाभ है वो हार्मोन संतुलन करना है, लेकिन उससे अलग भी इसके लाभ है जैसे कमज़ोरी, बदहजमी, इन सभी बीमारियों को दूर करना। यह आपको लेना किस तरीके से है, इसको आपको दिन में दो वक्त लेना है, सुबह और शाम आपको इसको खाने के बाद में लेना है, आपको गुनगुने पानी के साथ में लेना है। ये एक सिरप है जो कि काफ़ी ज़्यादा उपयोग होता है महिलाओं के लिए। ये किन किन महिलाओं को नहीं लेना चाहिए, तो ये जो प्रेग्नेंट महिला है उनको इग्नोर करनी चाहिए। साथ साथ में जो स्तनपान करा रही है यानी कि बच्चों को फीड करा रही है उनको भी इग्नोर करना चाहिए। अगर आपको ऐसी कोई समस्या आ रही है, आपको लगता है कि ये आराम करेगी, तो आपको पहले अपने डॉक्टर से कंसर्न करना है, उसके बाद ही इसको लेना है। अधिकतर ये जो काम करता है वो महिलाओं के ऊपर करता है। अगर छोटा बच्चा है जैसे पाँच साल के कम का बच्चा है तो उसको ये नहीं लेनी है। इसको लेने के बाद में आपकी पीरियड रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होती है दूर हो जाती है। तो मेरे पास कई बार सवाल आता है कि मैडम हम आदमी हैं यानी कि आदमी इसको ले सकते हैं, तो आदमी इसको नहीं ले सकते। आदमी के लिए और भी बहुत सारे सिरप हैं, आप उनको ले सकते हैं, बट आदमियों का इसमें कोई काम नहीं है जो कि आपको लेना है। इसके अलावा बहुत सवाल ये भी आता है कि क्या हम इसको पीरियड के दौरान ले सकते हैं, तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि जब आपको बहुत ज़्यादा रक्त स्राव होता है, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, तो उस वक्त आपको बहुत सारी कमज़ोरी आ जाती है और आपको और भी सारी समस्या होती है, तो ये आपको उसको नियंत्रण करता है। तो इसका मतलब ये है कि ये आपको पीरियड टाइम में भी लेना है। अगर आप इसको वैसे ना लेना चाहें और पीरियड टाइम में आपको लग रहा है कि आपको फ्लो ज़्यादा आ रहा है तो आप इसको ले सकते हैं। इसका जो काम करने का तरीका है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ये सात हफ्ते के अंदर यानी कि सात दिन के अंदर आपको आराम लगना शुरू हो जाएगा और इसका रिज़ल्ट दिखना शुरू हो जाता है। इसके अलावा मैं इतनी ज़रूर कहना चाहूँगी कि इसको दवाई को लेने के लिए आपको कोई भी डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत नहीं होती, यानी कि किसी भी डॉक्टर की लिखावट की ज़रूरत नहीं होती, बिना डॉक्टर के पर्चे के मिल भी जाता है। इसकी दो पैकिंग आती है, जो फर्स्ट इसकी पैकिंग है वो है 450 ml और सेकंड है इसकी 680 ml। ये आपको लोकल स्टोर पर और ऑनलाइन दोनों जगह उपलब्ध हो जाता है। यही था अभी की वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। Thank you so much.